नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अतुल श्रीवास्तव और स्वागत है आपका Nexus GS में। सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल 2022 रिजल्ट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, कौन किस पोजीशन पे रहा है। तो paper on an average normal रहा था। नॉर्मल का मतलब ये है कि पूरा का पूरा पेपर वीक से ही रहा था। जैसे कि क्लास में भी बताया गया था इस चीज़ के बारे में कि थोड़े बहुत बदलाव होंगे। तो बदलाव का स्तर ये था कि करंट अफेयर्स के क्वेश्चन इंक्लूड किए गए थे और जो आपका नॉर्मल जीएस आती है वो तो आपका आई ही थी, लेकिन कुछ करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस जो है इंक्लूड हुए थे। तो थोड़े बहुत परिवर्तन अब एग्जामिनेशन तक आपको लगातार दिखाई पड़ेंगे। और रिजल्ट के बारे में डिस्कस करें, नाम के बारे में डिस्कस करें, उसके पहले हम लोग बात कर लेते हैं, क्योंकि फ्राइडे को आपका फुल टेस्ट हुआ था और फ्राइडे के फुल टेस्ट में जो मार्क्स आए हैं लोगों के, तो पेपर थोड़ा सा टाइट था, आ, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट बोल सकते हैं उसको। नॉर्मली जिस प्रकार से आपका Nexus GS की तरफ से बनाया जाता है उससे थोड़ा सा अपर साइड में था। तो जो Nexus GS की तरफ से बनाया जाता है वो पीसीएस स्तर का ही पेपर होता है, ये थोड़ा सा अपर ग्रेड लेके जाया गया। कभी-कभी इस तरह से इस तरह की जो चीज़ें हैं वो करनी पड़ती हैं, उसके पीछे रीज़न ये होता है कि आप लोग अपने आप को और अपग्रेड करने की कोशिश करें। कभी-कभी आप लोग देखते होंगे कि पेपर एकदम हलवा आ गया। हलवा का सेंस ये होता है कि पेपर आसान आ गया, सारी चीज़ें पढ़ी हुई आ गई, तो आपको लगता है अरे यार हमें तो सब कुछ आ रहा है। तो आपको ये भी है कि सब कुछ आ भी रहा है और एक पेपर ऐसा भी बनाया जाता है इसकी वजह से कि आपको ये भी पता रहे कि हाँ अभी हमें पढ़ना है, लगातार मेहनत करनी है। इस परीक्षा का जो सबसे बड़ा मोटिव है या फिर बोल सकते हैं इस परीक्षा की जो सबसे बड़ी डिमांड है वो यही होती है कि आपको रेगुलर, रेगुलर लगातार मेहनत करना है, एक दिशा में लगातार कदम अपने बढ़ाए रखने हैं और आपको कहीं और मोटिवेशन की आवश्यकता नहीं है। आपकी क्लास से ही, आपके बीच से ही लगातार लोग सेलेक्ट हो रहे हैं, आपके बैच से ही लगातार लोग सेलेक्ट हो रहे हैं। उत्तर प्रदेश पीसीएस की जो इतनी बड़ी परीक्षा होती है उसमें फाइनल सिलेक्शन पा रहे हैं, तो इसका मतलब है आप भी पा सकते हैं अगर आप मेहनत करते हैं तो। लगातार आपको मेहनत करना है, रुकना नहीं है, थमना नहीं है, बस लगातार आपको मेहनत करते हुए जाना है। चलिए रिजल्ट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। रिजल्ट में कौन-कौन किस पोजीशन पर रहा है। तो 20 में से 20 नंबर हैं जितेंद्र जी के, शीतल जी के, पूजा जी के, सतीश जी के, सागर जी के, उमेश जी के, संतोषी जी के, शिखा श्रीवास्तव जी के और प्रभात जी के। 19 मार्क्स हैं गरिमा जी के, 18.5 नंबर हैं रेखा जी के, हंसराज जी के और माथुर जी के। 18 मार्क्स हैं अभय जी के, शिवम जी के, लालजी जी के, विवेक जी के, अभिषेक मिश्रा जी के, रोहित जी के। 17.5 नंबर हैं इमरान जी के, आकांक्षा जी के। इसके अलावा श्वेता जी के, सरिता जी के, अनुज जी के, शिवांश जी के और धीरज जी के। 17 मार्क्स हैं आरोही जी के, अशोक जी के, आनंद जी के, धीरज जी के, उत्प्रेक्षा जी के, आलोक जी के, अलका यादव जी के, सुरजीत जी के और सोनिका जी के। 16.5 नंबर है ऋचा जी के, शिव जी के, कृष्णा जी के, अनिल शर्मा जी के, दुष्यंत जी के, अमित जी के, विनय वाजपेयी जी के और शुभम पांडे जी के। 16 मार्क्स हैं राहुल मौर्य जी के, विनोद जी के, हर्षित वर्मा जी के, निधि पांडे जी के, तरुण जी के, कुसुम जी के, अक्षत जी के, आरती जायसवाल जी के, सृष्टि जी के और निश्चय जी के। तो ये रही आपकी टॉप सिक्स की जो लिस्ट होती है वो। और इस बार अच्छे लोगों ने पार्टिसिपेट किया। अच्छे लोगों का सेंस ये होता है कि अच्छे मतलब टोटल नंबर्स अच्छे लोगों ने पार्टिसिपेट किया है। और अगले जो 50 डेज़ का आपका टाइम पीरियड बचा है आपके पास, उसको फुल यूटिलाइज करिए। जितनी चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं, जितना चीज़ें ट्रैक पर रिवाइज कराया जा रहा है, हर एक चीज़ को बहुत प्रॉपर तरीके से रिवाइज करिए। मैक्सिमम चीज़ें आपको एग्जामिनेशन हॉल में दिख जाएंगी, इसीलिए प्रॉपर तरीके से बहुत अच्छे से आप रिवीजन करते जाइए। जो चीज़ें आप पढ़ रहे हैं वो आपको एकदम सेट होनी चाहिए आपके माइंड में। और वीक टेस्ट का तो टारगेट आपका ये होना चाहिए कि 20 में से 20 नंबर आपके आए, 20 में से 20 नंबर आपका टारगेट होना ही होना चाहिए। ठीक है, पहला तो टारगेट यही है, फिर फुल टेस्ट में आपका टारगेट बनता है। चलिए, सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल 2022 रिजल्ट के लिए इतना ही। Thank you so much.